हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। हाजिर हूँ अब मैं आप लोगों के लिए एक नया सेशन और नया वीडियो लेके, ठीक है, जिसका नाम है understanding India. ठीक है, understanding India का Unit 1 का ये part 3 वीडियो है। ठीक है, पार्ट 1 और पार्ट 2 वीडियो मैंने पहले ही डाल दिया है, वो आप लोग जाके चेक करके देख सकते हैं। तो part 3 में देखिए, शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहले क्वेश्चन में है, झारखंड भारत के किस भाग में स्थित है? झारखंड जो है भारत के किस भाग में है? उत्तर पूर्व में स्थित है झारखंड। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं, क्षेत्रफल की दृष्टि से झारखंड का देश में स्थान कितना है? ठीक है, क्षेत्रफल पूरा अगर क्षेत्रफल में पूछा जाए कि देश में झारखंड का स्थान कितना है तो वह 15वां नंबर में। अगर आप लोग का पहला पूछा जाता है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत में पहला सबसे बड़ा राज्य कौन सा है तो आपका आंसर हो जाता है राजस्थान। ठीक है, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा राज्य राजस्थान है। अगर सबसे, सबसे छोटा राज्य पूछा जाता है, सबसे छोटा राज्य, तो आपका आंसर होता गोवा। ठीक है, सबसे बड़ा राज्य राजस्थान, सबसे छोटा राज्य गोवा। और झारखंड का नंबर कितना है तो वह है 15वां नंबर। नेक्स्ट आ जाते हैं तीसरे नंबर में, जनसंख्या की दृष्टि से झारखंड का देश में स्थान है। जनसंख्या की दृष्टि में सबसे, जैसे अगर पूछ देखिए, पहले और एक बात याद रखिए कि सबसे ज़्यादा जनसंख्या किस राज्य का है, तो सबसे ज़्यादा जनसंख्या भारत में पूछा जाएगा तो आपका आंसर हो जाता है उत्तर प्रदेश। ठीक है, सबसे ज़्यादा जनसंख्या उत्तर प्रदेश का, और सबसे कम जनसंख्या का बात करता तो आपका आंसर हो जाता है सिक्किम। ठीक है, क्या हो जाता है? सिक्किम। सबसे ज़्यादा जनसंख्या वाला उत्तर प्रदेश, सबसे कम जनसंख्या वाला सिक्किम। और झारखंड का स्थान कौन सा है? तो झारखंड का स्थान है 13वां। ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर हो गया 13वें नंबर। नेक्स्ट आ जाते हैं चौथा नंबर पे, खनिज संसाधन की दृष्टि से भारत का सबसे धनी राज्य कौन सा है? सबसे धनी, खनिज के मामले में सबसे धनी है तो अपना झारखंड है, यानी कि सही आंसर क्या होगा? Option number B. Next आ जाते हैं, निम्न में से किसे भारत का रूर कहा जाता है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। रूर का मतलब होता है खनिजों का भंडार, और खनिजों का भंडार भारत में झारखंड में होता है। ठीक है, झारखंड में छोटा नागपुर के पहाड़ियों को कहा जाता है, छोटा नागपुर, छोटा नागपुर के पहाड़ियों को कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट आ जाते हैं छठे नंबर में, झारखंड राज्य का कुल क्षेत्रफल कितना है? ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आप लोग को पता होना चाहिए, 79,714 वर्ग किलोमीटर। ठीक है, ये इस क्वेश्चन का सही आंसर है। नेक्स्ट आ जाते हैं सातवें नंबर में। सातवां देखिए कि झारखंड का क्षेत्रफल भारत के कुल क्षेत्रफल का कितना है? झारखंड जो है भारत का कुल क्षेत्रफल का कितना प्रतिशत है? 2.62%। ठीक है, 2.62% इस क्वेश्चन का सही आंसर है। आठवें पर आ जाते हैं, झारखंड राज्य की सीमाएं कितने राज्यों को स्पर्श करती है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि झारखंड राज्य की सीमाएं 5 राज्यों को स्पर्श करती है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। ठीक है, अगर कौन कौन से राज्य है तो याद रखिएगा, पहला है बिहार, ठीक है, पहला है बिहार है, दूसरा है उड़ीसा, उड़ीसा है दूसरा, बिहार, उड़ीसा, फिर है वेस्ट बंगाल है, तीसरा है यू उत्तर प्रदेश और चौथा है छत्तीसगढ़ का। ये राज्यों के नाम भी आप लोग याद रखिएगा, बिहार, उड़ीसा, वेस्ट बंगाल, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, पाँच राज्य है। नौवां नंबर है झारखंड का सबसे ऊंचा भूभाग है। सबसे ऊंचा, ऊंचे वाले जमीन को क्या कहा जाता है? तो ऊंचे वाले जमीन को कहा जाता है पाट क्षेत्र। ठीक है, अगर पारसनाथ पहाड़ को छोड़ के अगर, अगर सब दूसरा अगर सबसे ऊंचा अगर जगह बोला जाता है तो वो होता है पाट क्षेत्र। दसवां नंबर में हुंडरू जलप्रपात स्थित है। हुंडरू जलप्रपात वाटरफॉल है ये, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जो पानी गिरता है तो फॉल कहलाता है ना, वाटरफॉल उसको कहते हैं। तो ये कहाँ पर है? रांची के पठार में, रांची पठार में ये मिलते हैं। ग्यारहवां नंबर है पारसनाथ की पहाड़ी की ऊंचाई कितनी है? पहली बात तो ये पता होना चाहिए कि पारसनाथ झारखंड का सबसे ऊंची चोटी है, सबसे ऊंची चोटी झारखंड का है तो पारसनाथ है, और वो उसकी ऊंचाई कितना है तो तेरह सौ पैंसठ मीटर है। ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर है तेरह सौ पैंसठ मीटर। बारह नंबर में है झारखंड का एकमात्र नदी जो बरसाती नदी नहीं है। ठीक है, जनरली जो झारखंड के मैक्सिमम नदियां हैं वो बरसाती नदी है, लेकिन एक नदी है जो बरसाती नहीं है, ठीक है, वो सोन नदी है, जो कि गंगा नदी की सहायक नदी है। ठीक है, एक बात भी याद रखिए, गंगा नदी का सहायक नदी है सोन नदी। तेरहवां नंबर में है झारखंड की सबसे बड़ी व लंबी नदी है। पहली बात तो एक बात याद रखिए कि सबसे बड़ी नदी भी है, सबसे लंबी नदी भी है, दो बातें हो सकती हैं, और दोनों का जो आंसर होगा आपका दामोदर नदी है। ठीक है, नेक्स्ट आ जाते हैं चौदहवें नंबर में, झारखंड की सर्वाधिक प्रदूषित नदी है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सबसे लंबी और सबसे बड़ी नदी तो हमने पढ़ दिया कि दामोदर नदी, और वही नदी सबसे ज़्यादा प्रदूषित भी है, यानी कि जो सही आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर बी है, सर्वाधिक प्रदूषित नदी, सबसे ज़्यादा गंदा नदी है झारखंड का। ठीक है, पंद्रह देखते हैं झारखंड की एकमात्र नदी जो स्वतंत्र रूप से बंगाल की खाड़ी में गिरती है। ठीक है, जब बंगाल की खाड़ी में स्वतंत्र रूप से गिरने वाली नदी कौन है तो वह है स्वर्ण रेखा नदी। ठीक है, स्वर्ण रेखा नदी, इस क्वेश्चन का सही आंसर हो गया। सोलहवें पर आया था झारखंड का सबसे ऊंचा जलप्रपात है, सबसे ऊंचा वाटरफॉल। ठीक है, जलप्रपात वाटरफॉल कहलाता है, और सबसे ऊंचा कौन सा है तो बूढ़ा घाघ है। ठीक है, ये बूढ़ा घाघ सबसे ऊंचा वाटरफॉल है झारखंड का। नेक्स्ट आ जाते हैं सत्रहवें नंबर, हुंडरू जलप्रपात किस नदी पर स्थित है? हुंडरू जलप्रपात जो है आपका ऑप्शन नंबर जो डी है स्वर्ण रेखा नदी पर स्थित है। ठीक है, इस क्वेश्चन का आंसर है स्वर्ण रेखा नदी। नेक्स्ट आ जाते हैं अठारहवें नंबर में, देखिए ये क्वेश्चन है अठारह नंबर में है झारखंड का सबसे गर्म पानी का स्रोत सूरजकुंड जो कि हजारीबाग में स्थित है का तापमान क्या है? एक बात तो आप लोग याद रखिएगा, दो चीज़ है इस प्रश्न में कि सबसे गर्म पानी कहाँ मिलता है तो वो, वो है हजारीबाग में, उस जगह का नाम है हजारीबाग, और उसका क्या नाम है जहाँ पर मिलता है उसका नाम है सूरजकुंड। और तीसरा है उसका टेम्परेचर कितना, कितना गर्मी होता है उसमें, ठीक है, अट्ठासी डिग्री सेल्सियस उसका तापमान होता है। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं उन्नीसवें नंबर में राज राजरप्पा किस नदियों के संगम पर अवस्थित है? जो राजरप्पा जो है वो किन नदियों के संगम पर स्थित है, यानी कि उस जगह में कौन सा नदी मिलते हैं, ठीक है। तो सही आंसर क्या होगा? दामोदर भेरा, ये सही आंसर हो गया आपका ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट आ जाते हैं बीसवें नंबर में, झारखंड का सबसे गर्म स्थान है। सबसे गर्म स्थान झारखंड का है जमशेदपुर, ठीक है। गर्म होने का मेन वजह है क्या? क्योंकि आपका झारखंड जमशेदपुर में आपका स्टील फैक्ट्री मिल जाएगा, यानी कि तरह तरह के फैक्ट्री आपको जमशेदपुर में मिल जाएगा और इस वजह से धुआं वगैरह निकलने की वजह से वहाँ पर गर्मी भी ज़्यादा है, ठीक है। इक्कीसवें नंबर आ जाते हैं कि झारखंड का सबसे अधिक गर्म अधिक वर्षा वाला स्थान है। देखिए सबसे अधिक वर्षा वाला स्थान पूछ रहा है झारखंड का, तो आपका सही आंसर क्या होगा? नेतरहाट का पठार। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस क्वेश्चन चैप्टर का। नेतरहाट का पठार सबसे ज़्यादा बारिश होता है झारखंड में, ठीक है। फिर दूसरा क्वेश्चन है इसी में कि झारखंड का सर्वाधिक ठंडा स्थान है। हमने इससे पहले पढ़ा कि झारखंड का सर्वाधिक वर्षा वाला स्थान तो नेतरहाट पढ़ा पढ़ा और फिर सबसे ठंडा स्थान भी है तो वो भी नेतरहाट ही होगा, यानी कि सही आंसर वही नेतरहाट ही हो जाएगा, ठीक है। ये नेतरहाट आपको रांची के आसपास मिल जाएंगे। तेईसवां नंबर में है एन I D M के अनुसार झारखंड राज्य में कितने प्रकार की जलवायु क्षेत्र मौजूद है, ठीक है। एन I D M जो कि जलवायु का निर्धारण करती है भारत में, तो इसने बताया कि झारखंड में कितने टाइप के जलवायु मिलते हैं, तो भारत में, भारत में नहीं झारखंड में, तो झारखंड में पांच तरह की जलवायु आपको मिल जाएंगे, ठीक है। आते हैं अगले क्वेश्चन पे, चौबीसवें नंबर पे, झारखंड की प्रमुख मिट्टी है। मिट्टी भी झारखंड के एक प्रमुख विशेषताओं में आता है, तो ये देखिए लाल मिट्टी। झारखंड में सबसे ज़्यादा अगर आपको मिल जाएगा तो लाल मिट्टी, क्योंकि पहाड़ी वाला इलाका है, लाल मिट्टी काफ़ी मिल जाते हैं। नेक्स्ट आ जाते हैं पच्चीसवां नंबर में, झारखंड में पाई जाने वाली मिट्टी में सबसे नवीन मिट्टी है। पहले तो हम बात कर चुके हैं कि सबसे ज़्यादा मिट्टी तो जलोढ़ मिट्टी, लेकिन सबसे नवीन मतलब सबसे नया मिट्टी, तो सबसे नया मिट्टी कौन सा है? वो है जलोढ़ मिट्टी, ठीक है। जलोढ़ मिट्टी इस क्वेश्चन का हो गया आपका सही आंसर। नेक्स्ट बढ़ते हैं छब्बीसवें नंबर में, ऊंची भूमि को कहा जाता है। तो ऊंची भूमि को देखिए ऑप्शन में देखिए टाड़, दोन, गाढ़ा, बहियार, चार ऑप्शन है। तो ऊंची भूमि कहा जाता है आपका ऑप्शन नंबर ए टाड़ को कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं सत्ताईस नंबर, नीची भूमि को कहा जाता है। अब पूछ रहा है कि नीची भूमि को क्या कहा जाता है, तो उसको कहा जाता है दोन, ठीक है। दोन इस क्वेश्चन का हो गया सही आंसर। नेक्स्ट आ जाते हैं अट्ठाईसवें नंबर में, झारखंड में कुल भूमि के कितने भाग वनों से आच्छादित है, ठीक है। ये भी जानना बहुत जरूरी है कि आखिर झारखंड में कुल भूमि जितना जमीन है उसमें वन कितना है, तो वन है आपका उनतीस पॉइंट छः प्रतिशत।
नेक्स्ट आ जाते हैं उनतीसवें नंबर में, झारखंड का सर्वाधिक वन भूमि वाला जिला है, ठीक है। तो कौन से जिले में सबसे ज़्यादा वन है? तो आपका पश्चिमी सिंहभूम में है, ठीक है। पश्चिमी सिंहभूम सबसे ज़्यादा वनों वाला जिला है। अगर सबसे कम वन बोला जाता तो आपका आंसर हो जाता धनबाद, ठीक है। धनबाद में सबसे कम वन है। नेक्स्ट आ जाते हैं तीसवें नंबर में, किस वृक्ष को पर्णपाती पतझड़ वनों का राजा कहा जाता है? ठीक है, पर्णपाती या पतझड़ वनों का राजा तो किसे कहा जाता है? तो साल वृक्ष को कहा जाता है। तो झारखंड का राजकीय वृक्ष भी है साल, ठीक है, राजकीय वृक्ष झारखंड का है, यह भी आप लोग याद रखिएगा। इकतीसवें नंबर में देखिए, झारखंड में किस वृक्ष को राजकीय वृक्ष का दर्जा प्राप्त है? अभी हमने बताया कि कौन सा वृक्ष राजकीय वृक्ष है झारखंड का, तो वह है साल वृक्ष, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है बत्तीसवें नंबर में, कौन सा फल अमृत फल कहा जाता है? अमृत फल किसे कहा जाता है? तो अमृत फल है झारखंड का किसको? आम को, ठीक है, आम को अमृत फल कहा जाता है, सबसे अच्छा फल, मीठा फल, इसलिए अमृत फल कहलाता है, ठीक है। तैंतीस में है, लाह उत्पादन की दृष्टि से झारखंड का देश में स्थान है। देखिए लाह झारखंड में काफ़ी उत्पादन होता है, ठीक है, और इसीलिए झारखंड का पहला स्थान है, पूरे भारत में सबसे पह-, पहले स्थान पर है सबसे ज़्यादा उत्पादन करने में, ठीक है। चौंतीसवें नंबर देखिए, झारखंड का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान बेतला राष्ट्रीय उद्यान किस जिले में स्थित है? पहली बात तो ये याद रखिए कि झारखंड में एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान है, ठीक है, और उसका नाम है बेतला राष्ट्रीय उद्यान। झारखंड का एकमात्र राष्ट्रीय उद्यान वो भी है बेतला राष्ट्रीय उद्यान, है कहाँ? तो वह है आपका लातेहार जिले में, ठीक है। नेक्स्ट आ जाते हैं पैंतीसवें नंबर, दालमा अभयारण्य स्थित है। दालमा अभयारण्य आपको मिल जाएंगे पूर्वी सिंहभूम में, ठीक है। झारखंड का जिला है पूर्वी सिंहभूम, वहाँ आपका दालिया, दालमा अभयारण्य मिल जाएंगे। छत्तीस में है, झारखंड में प्रति व्यक्ति वन एवं पेड़ों की आच्छादन है। एक आदमी प्रति व्यक्ति पूछ रहा है तो एक आदमी के हिस्से में लगभग कितना पेड़ आ जाएगा? तो देखिए जीरो पॉइंट दस हेक्टेयर, ठीक है, जीरो पॉइंट दस हेक्टेयर इस क्वेश्चन का हो गया सही आंसर। सैंतीस में है, भारत की सबसे पहले बहुउद्देश्य नदी घाटी परियोजना है। बहुउद्देश्य नदी घाटी परियोजना झारखंड का, अगर आप लोग झारखंड में रहते हैं तो जरूर आपको बहुउद्देश्य नदी घाटी परियोजना का नाम सुना होगा, और ये दामोदर नदी घाटी परियोजना तो जरूर ही सुना होगा, क्योंकि यहाँ पर आपको मिल जाएंगे मैथन डैम, ठीक है, मैथन डैम मिल जाएंगे। नया ईयर में नए जो नए साल होते हैं तो लोग बड़े घूमने के लिए जाते हैं, एक टूरिस्ट प्लेस है ये, ठीक है। और यहीं पर बना है दामोदर नदी घाटी परियोजना, ठीक है। यही झारखंड का क्या पूरे भारत का पहला बहुउद्देश्य नदी घाटी परियोजना है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाता है, दामोदर घाटी परियोजना किस वर्ष आरंभ हुआ था? ये जो दामोदर घाटी परियोजना जो है 1948 में आरंभ हुआ था। इसका उद्घाटन करने वाले कौन थे? तो भारत के प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू थे, ठीक है। पंडित नेहरू भारत के पहले प्रधानमंत्री थे, उसने इसका उद्घाटन किया था।
नहीं देखिए उनचालीस नंबर, एशिया का सबसे बड़ी लोहे की खान है। एशिया की, देखिए यहाँ एशिया बड़ा, भारत तो छोड़ो एशिया का बात करें कि सबसे बड़ी लोहे की खान कहाँ आपको मिल जाएंगे, तो नोआमुंडी में, ये आपको झारखंड में मिल जाएंगे, ठीक है। ये हमारे झारखंड में नोआमुंडी है, वहाँ पर सबसे बड़ी लोहे के खान है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाते हैं चालीसवें नंबर में, भारत के कुल कोयला उत्पादन का कितना भाग झारखंड में होता है? देखिए भारत का कुल कोयला उत्पादन, पूरे भारत में कुल कोयला उत्पादन में एक तिहाई भाग झारखंड से होता है, ठीक है, एक तिहाई। इस क्वेश्चन का आंसर हो गया आपका एक तिहाई। नेक्स्ट बढ़ते हैं इकचालीसवें नंबर में, झारखंड के किस जिले में लाह की सबसे अधिक उत्पादन होती है? तो लाह के सबसे अधिक उत्पादन झारखंड के कौन से जिलों में होते हैं? तो आपका हो गया आंसर हो जाएगा रांची में, ठीक है। रांची आप लोग कहीं गए होंगे तो तरह तरह की फैक्ट्रियाँ आपको मिल जाएंगी। ये आपका रहा बयालीसवां नंबर क्वेश्चन, जादूगोड़ा की यूरेनियम खदान झारखंड के किस जिले में स्थित है? देखिए लिखने में टाइपिंग में थोड़ा मिस्टेक हो गया, समझ जाइएगा कि जादूगोड़ा की यूरेनियम, यूरेनियम खदान झारखंड के किस जिले में स्थित है? तो किस जिले में आपको मिल जाएगा जादूगोड़ा जो यूरेनियम खदान है वो पूर्वी सिंहभूम में मिल जाएंगे, ठीक है। तियालीसवां नंबर क्वेश्चन पे आ जाते हैं कि पतरातू ताप विद्युत गृह किस जिले में स्थित है? पतरातू ताप गृह, विद्युत गृह जो है बिजली का उत्पादन होने वाला गृह है, तो यह आपको रामगढ़ में मिल जाएंगे। और रामगढ़ के बारे में भी और एक चीज़ जान लीजिए कि झारखंड का सबसे छोटा जिला भी है रामगढ़, ठीक है। अगले बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, झारखंड की खेती में किस फसल का सर्वोपरि स्थान है? ठीक है, झारखंड में अगहनी फसल, अगहनी फसल इस क्वेश्चन का सही आंसर है। जो अगहन महीना होता है उसमें झारखंड के लोग तरह तरह के फसल का उत्पादन करते हैं, वही चीज़ आपका झारखंड का सर्वोपरि स्थान है फसलों में, ठीक है। पैंतालीसवां क्वेश्चन देखते हैं, झारखंड का कौन सा एकमात्र जिला उत्तर प्रदेश को स्पर्श करती है? काफ़ी इंपॉर्टेंट, काफ़ी आपको इस लोग को वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में रख लीजिए, ठीक है, क्योंकि झारखंड का जो एक ही मात्र एगो जिला है जो उत्तर प्रदेश को स्पर्श करती है, तो वो जिला कौन सा है? आपका गढ़वा जिला है। गढ़वा जिला इस क्वेश्चन का सही आंसर है। नेक्स्ट आ जाते हैं छियालीसवें नंबर में, गंगा नदी झारखंड के किस जिले से होकर बहती है, ये गुजरती है? ठीक है, तो गंगा नदी आपको पता ही होगा कि गंगा नदी भारत की सबसे लंबी, लंबी नदी है, जिसकी लंबाई है 2500 किलोमीटर। गंगा नदी की लंबाई कितना है? 2500 किलोमीटर, याद याद रखिएगा। ये झारखंड के भी एक जिले को स्पर्श करती है, तो वो कौन सा जिला है? तो सही आंसर क्या है आपका? ऑप्शन नंबर बी, साहेबगंज जिला, ठीक है, साहेबगंज जिला से ये होकर गुजरती है। सैंतालीसवां नंबर देखिए, झारखंड के किस नदी का उल्लेख बौद्ध एवं जैन ग्रंथों में मिलता है? बौद्ध ग्रंथ हो, जैन ग्रंथ हो, तरह तरह के बुक है बुद्ध धर्म का, जैन धर्म का, ठीक है, तो उसमें आपको झारखंड के एक नदी का उल्लेख आपको मिल जाएंगे। तो वो कौन सा नदी है? तो वो है बराकर नदी, ठीक है। बराकर नदी भी आप लोग जरूर सुने होंगे अगर झारखंड में आप लोग रहते होंगे तो।
अड़तालीसवां नंबर देखिए कि झारखंड का सर्वाधिक वन क्षेत्र वाला जिला है, सबसे ज़्यादा वन किस जिले में है आपको मिल जाएंगे, तो वह है आपका चतरा। चतरा ही हो गया इस क्वेश्चन का सही आंसर। नेक्स्ट देखिए उनपचास नंबर, झारखंड भारत में किस दिशा में स्थित है? तो लगता है मैंने ये पहला, सबसे पहला क्वेश्चन भी मैंने ये इससे करवा दिया, दोबारा रिपीट हो गया। सही आंसर क्या है आपका? उत्तर पूर्व में है। ठीक है, नेक्स्ट बढ़ते हैं। ये आपका इस सेशन का आखिरी क्वेश्चन है, पचासवां भी क्वेश्चन है। देखिए झारखंड का कौन सा नदी देव नदी के नाम से भी जाना जाता है? ठीक है, देव नदी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि देव नदी किसे कहा जाता है, तो ये आपको मालूम ही है कि झारखंड के सबसे लंबी लंबी नदी, सबसे बड़ी नदी, यहाँ तक कि सबसे प्रदूषित नदी, और फिर से आ गया आपका देव नदी। सारे आंसर आपका दामोदर नदी ही होगी। ठीक है, यही आपका लास्ट क्वेश्चन था। देखिए दोस्तों, इसके बाद मैंने कुछ नोट्स लिखा हुआ है, ठीक है, उसको भी आप लोग पढ़ लीजिएगा। देखिए क्या है कि देखिए झारखंड जो राज्य है, पहली बात तो झारखंड चतुर्भुज आकार है, चार भुजा है, ठीक है, चतुर्भुज चार भुजा चतुर्भुजाकार टाइप का देखने को मिल जाएगा झारखंड। तो फिर झारखंड में बताया कि झारखंड में किस दिशा से कौन सा राज्य स्पर्श करते हैं, ठीक है। देखिए आपको झारखंड का पूर्व में जो है पश्चिम बंगाल राज्य स्पर्श करते हैं। पश्चिम में कौन सा राज्य है तो उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ है। झारखंड के उत्तर में कौन सा है तो बिहार है। फिर दक्षिण में उड़ीसा है। कुछ बातें और भी है जो झारखंड के बारे में आप लोग को जानना बहुत जरूरी है कि सबसे बड़ा जिला कौन सा है झारखंड का, तो पश्चिमी सिंहभूम, ठीक है। फिर सबसे छोटा जिला कौन सा है तो रामगढ़। हमने पहले ही बताया कि सबसे बड़ा जिला सबसे छोटा जिला आप लोग जरूर याद करिएगा, ठीक है। फिर देखिए झारखंड का आकार कैसा है तो चतुर्भुज आकार, हमने भी अभी बताया कि चतुर्भुज आकार है झारखंड का। और एक बात याद रखिए कि उत्तर से दक्षिण की लंबाई, देखिए झारखंड जो है जो उत्तर से है, उत्तर और दक्षिण की लंबाई आपका कितना है 380 किलोमीटर। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, सारे पॉइंट आप लोग याद रखिएगा, क्या पता कौन सा क्वेश्चन आप लोग को परीक्षा में दे सकता है। फिर देखिए पूर्व से पश्चिम की लंबाई कितना है तो यह है आपका चार सौ तिरसठ किलोमीटर। आगे बढ़ते हैं, आगे क्या है कि झारखंड की जलवायु है उष्णकटिबंधीय मानसूनी है, ठीक है, याद रखिएगा झारखंड की जल कैसी जलवायु है, उष्णकटिबंधीय मानसूनी, मानसून पर डिपेंड करते हैं झारखंड के लोग, ठीक है। फिर देखिए झारखंड सबसे लंबी नदी दामोदर की लंबाई कितना है, ये भी याद रखिए 290 किलोमीटर है, ठीक है दोस्तों। तो ये नोट्स भी आप लोग जरूर याद रखिएगा। अब मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो।